नमस्कार दोस्तों जै मातादीद आप सुभी का बहुत बहुत स्वागत करती हैं आपका अपना योट्यूब चैनल में दोस्तों इस वीडियो में आज बात करने वाले हैं आपके राश्री के देनिक राश्रिफल के बारे में जो कि हर राश्रिफल आपके चंद राश्रिफल पर आधारी थे इस समय आपका बिजनेश करियर कैसा रहेगा लव लाइफ कैसी रहेगी और श्वास्थे की महत्पूंट जानकारी हम आपको देंगे शाथ ही वीडियो के अंत में एक सटिक उपाय दिये गए हैं जिन्हें जानकर आप इस दिन को और भी ज़्यादा खास और बहतर बना शकेंगे तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें शाथ ही बैल आइकन को प्रेश करके आल पर सिलेक्ट कर लें आपकी राशी से जोड़ी शबी महत पौन जानकारिया आग तक सब से पहले पहुँच सके तो आए इस वीडियो को प्रारंब करती हैं उससे पहले जो भी भक्त वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय स्री गणिश लिखेगा उन्हें भगवान गणिश जी का सीध आश्रवात प्राप्त होगा तो चलिए आज के शुब दिन की सुर्वात करती हैं लेकिन उससे पहले जान लेती हैं आज के पंचांग के बारे में 20 अक्टूबर 2021 बुद्वार का दीन है और आश्विन मास के सुकल पक्ष की पुर्णिमात थी है नक्षद की बात करे तो र दो बज़ कर दो मिनट तक इसके उपरांत में इस राश्य पर संचार करेगा बात करती हैं आज का सुब समय तो आज के डेट में किसी भी प्रकार की सुब समय नहीं है आज का असुब समय यानि राहु काल की बात करे तो दो पहर 12 बज़कर 11 मिनट से 1 बज़कर 37 मिनट तक यहां शमय में किसी भी प्रकार की नए और सूब कारी करने से बच्ची एगा क्योंकि यहां समय आशुप माना जाता है इस समय आप कोई भी कारी करेंगे तो कारी में आपकी बेगन बाधाई आशकती है चलिए बात करते हैं आज का देनिक राशिफल आज आपकी भागी में व अपने से आज अच्छे समाचार मिलेंगी और धार्मिक काम का यात्रा के पीछी धन खर्च होना पड़ शकता है आपको बता दी परिवार के सरदस्यों और दोस्तों के साथ अच्छा दिन गुजरेगा और नौकरी पैसा जातकों को भी कारिस्थल पर लाव मिलेगा इसके आपका आत्विश्वास बढ़ेगा हम आपको बता दी समय आपका मान शम्मान में भी ब्रिधी होगी और घर की सुक्स विधा संबंधित वस्तिवों की खरिदारी में भी परिवार के साथ कुछ समय आपका वैतित होगा आपको बता दी इसके उपरांतिहां शमय किसी असमुद्धे को लेकर आपको बता दी कहां सुनी होने क्या संग का नजर आ रही है और कभी-कभी आपका उत्तेजित होना और जल्दबाजी वाला स्वभाव आपके लिए ही परिशानी का करन बन जाता है। आपको बतादी किसी कारी में जल्दबाजी ना करें और सोच समझ कर कोई कारी करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा और अपने स्वभाव पर हमेशा नियंतरन रखें और उस पर थोड़ा शावधानी बना कर रखें बैपसाय की बात करें तो यह समय आपको बता दी आएके नए स्रोत खुलेंगे और अपने नए काम सुरू करने की योजना बनाई है तो उस पर तुरंत अमल करें तुरंत बिचार करें ज्यादा सोच विचार करेंगे तो इस्तियां आपकी हाथ से निकल शकती है और शफलता के योग बने हुए हैं और काम में आपको इस समय शफलता भी मिलेगी नौकरी पैश्चा लोगों के लिए देखिए समय बहुत अच्छा है बहुत बढ़िया है नौकरी पैश्चा लोगों के लिए परिस्तियां अभी अनुकुल है और अधिकारियों के साथ साथ अच्छे संबध होना आपके लिए फाइदे मन होगा देखिए इस समय कोई जा से लोन बगेला लेने के आप तयारी कर रहे थे तो वह भी आजाब की पूरी हो शक्ति है मंजूर हो शक्ति है लव लाइफ की बात करते हैं समय परिवारिक वाता वरन खुशनुमा बना रहेगा और अपने घर के बड़े बुजर्गों का अश्रवात परिवार पर बना और बदलते मोशम से अपना बचाव अवश्य करें और अपने शेहत का अधिक से अधिक ख्यान रखें फाइदे के गर बात करते हैं समय और विवाहित लोगों को विवहाप्रस्ता मिल सकती हैं और नई सिख्चा के अवसर भी आज आज आपको मिल सकती हैं दिन आपके कारिक छेतर में परशानी और और सुविधा भी हो सकती हैं उपाई की विर्बात करें तो मचलियों को आटे की गोलियां खिलाएं बिजनस में आपको शफलता मिलेगी शुबरंग आज आपका औरेंज कलर है बागश्वाली आज आज आपका तीन है